जय माँ लक्ष्मी। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। सबसे पहले तो 3 मई को अक्षय तृतीया है, आखा तीज है। आखा तीज अक्षय तृतीया की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। दर्शकों, अक्षय तृतीया का दिन बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन वैकुंठ से माँ लक्ष्मी धरती पर भ्रमण करती हैं और उन्हें प्रसन्न करने के लिए यदि हम उनके समक्ष कुछ उपाय करते हैं तो माँ स्थायी रूप से हमारे घर में वास करती हैं। ऐसे में यदि आप भी माँ को अपने घर में बुलाना चाहते हैं, आपके घर में आर्थिक तंगी है, आपका व्यापार ठीक से नहीं चल रहा है, तो इस दिन पूरा दिन शुभ है। आप इस दिन, आज मैं आपको एक अचूक उपाय बताऊंगी जिसे आपको रात के समय करना है। रात के समय आपको हल्दी से एक स्वास्तिक बनाना है, जिससे क्या होगा कि आपके घर में माँ लक्ष्मी का वास होगा और वो स्थायी रूप से आपके घर में निवास करेंगी। वैसे तो आखा तीज का दिन बहुत ही शुभ होता है। इस दिन यदि हम अपने घर के लिए कोई भी चीज़ लेते हैं, जैसे सोना चांदी, रसोई घर के लिए कोई अनाज खरीदते हैं, तो हमारे घर में कभी भी धन धान की कमी नहीं होती है। माँ अन्नपूर्णा का साल भर सदा के लिए वास होता है और साथ ही माँ लक्ष्मी का भी हमारी तिजोरी और हमारे घर में वास होता है। साथ में यदि आप इस उपाय को कर लेते हैं तो माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से वास अवश्य करेंगी। इसके लिए आपको क्या करना है, रात के समय पर, शाम के समय पर आपको हल्दी में हल्दी लेना है एक कटोरी में और थोड़ा सा उसमें पानी डालना है। आप इतना पानी डालें कि उसका घोल बन जाए। फिर आपको क्या करना है, एक रुई से आपको एक ब्रश टाइप का बनाना है छोटा सा, जिससे कि आप अच्छा सुंदर सा एक स्वास्तिक बना पाएँ। आपको उस तरीके का कर लेना, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, उस कटोरी को आपको अपने घर के मंदिर में माँ लक्ष्मी की प्रतिमा या मूर्ति के समक्ष रख दीजिए और माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करिए कि हे माँ लक्ष्मी, हम आपके लिए यह उपाय कर रहे हैं, आप हमारे घर में स्थायी रूप से निवास करिए, हमारे घर पर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखिए और हमारे घर से कभी भी मत जाइएगा। इस तरीके की आप प्रार्थना करें पूरे सच्चे मन से और विधि विधान से। और शाम को 6 बजे से 8 बजे के बीच माँ लक्ष्मी का धरती पर भ्रमण होता है, तो इसलिए ये चीज़ ना भूलें आप कि उनके समक्ष आपको एक दिया प्रज्वलित करना है और उस दिए में आपको एक लौंग का जोड़ा यानी 2 लौंग डालनी है। उसके बाद आपको क्या करना है, जो कटोरी ली है, सबसे पहले आप अपने घर के मुख्य द्वार पर दोनों तरफ, मुख्य द्वार के दोनों तरफ आपको हल्दी का स्वास्तिक बनाना है। स्वास्तिक आपको पता ही होगा, क्रॉस का चिन्ह होता है प्लस का, और आगे डंडियाँ बनी हुई होती है और बीच में बिंदियाँ होती हैं।
ठीक है, आपको उस स्वास्तिक बनाना है दोनों तरफ। फिर घर में अंदर आते से ही आपका जो भी पहले सबसे बैठक हो, हॉल हो, वहाँ पर आपको स्वास्तिक बनाना है। आप किसी भी दीवार पर बना सकते हैं स्वास्तिक। दक्षिण दिशा की दीवार को छोड़कर आप बाकी तीनों दिशाओं में स्वास्तिक बना सकते हैं। उसके बाद आपको अपने घर की रसोई में स्वास्तिक बनाना है। वही दक्षिण दिशा में ना बनाएं, बाकी तीनों दिशाओं में आप किसी भी स्थान पर स्वास्तिक का निशान बना सकते हैं। उसके बाद अपने पूजा घर में बनाएं, अपने शयन कक्ष में बनाएं और आपके बच्चे जहां बैठकर पढ़ाई करते हैं वहां पर ऊपर अवश्य ही आप स्वास्तिक बनाएं, जिससे आपके बच्चे पर माँ लक्ष्मी की कृपा हो और उसका पढ़ाई में मन लगा रहे। ऐसे ही आप अपने घर के सभी स्थानों पर स्वास्तिक बनाएं। लेट बाथ को छोड़कर, शौचालय को छोड़कर आप बाकी स्थानों पर जो भी आपके कमरे हैं, खुला स्थान है, आप वहां पर सब दूर स्वास्तिक बना दें। और रात के समय आपको अपने छत पर एक माँ लक्ष्मी के लिए दिया जलाना है। घी का दिया आप जलाकर माँ लक्ष्मी से प्रार्थना कर कर छोड़ दें और माँ लक्ष्मी से प्रार्थना करें कि वह आपके घर में स्थायी रूप से वास करे और एक दिया अपने घर के मुख्य द्वार पर अवश्य ही लगाए रात के समय। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। कमेंट बॉक्स में Shree shivay namastubhayam जय माँ लक्ष्मी लिखना ना भूलिएगा। चैनल पर आप नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी।